राधे कृष्णा फ्रेंड्स, और आज मुझे काफ़ी टाइम हो गया क्योंकि मैंने आपको बताया था कल ही अपने vlog में कि मेरे चाचा ससुर, चाची, सास आने वाले हैं, तो आज यहाँ घर पे आएंगे। तो इसी वजह से आज मैं आपसे मिल नहीं पाई सुबह। और अभी मैं आ, सारा घर का काम वगैरह सब कुछ कर लिया है मैंने, और अभी मैं किचन में आ गई हूँ, खाना बनाना है मुझे, तो मैं बना लेती हूँ खाना। और थोड़ी बहुत आपसे रेसिपी भी मैं शेयर करूँगी अपनी, जो भी बना रही हूँ, क्या बना रही हूँ सब बताऊँगी। तो फ्रेंड्स, अगर आप मेरे चैनल पे नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर से कीजिएगा फ्रेंड्स। तो हम मिलते हैं कुछ टाइम के बाद। <laughs>
तो यहाँ पर मैंने गर्म मसाले लिए हैं और गर्म मसाले में है चार बड़ी लाल मिर्च, एक तेज पत्ता और दो बड़ी इलायची है, चार हरी इलायची है, चार लौंग और आठ दस काली मिर्च और आधी चम्मच शाही जीरा है और दालचीनी के दो छोटे टुकड़े हैं। तो मैंने डाल दिए थे और वो चिटक गया, तो मैंने एक इंच के करीब अदरक डाला है और एक कली लहसुन की डाली है, तो वो भी थोड़े पक गए थे। तो यहाँ पर मैंने बड़े पांच प्याज काट के डाल दिए हैं और पांच प्याज लिए हैं तो चार टमाटर ले रही हूँ बड़े वाले। तो बस इन्हें अच्छे से मेरे को हल्का ब्राउन होने तक भूनना है, बाकी मैं कुछ भी नहीं डाल रही हूँ, काजू वगैरह कुछ भी नहीं डाल रही हूँ इसमें। आज मैं बिना काजू के ही बना रही हूँ। तो यहाँ पर मैं आपको बता दूँ, मैं बना रही हूँ बटर पनीर, और इतना टेस्टी कि मतलब बिल्कुल आपको काजू वगैरह डालने की कोई ज़रूरत नहीं है, सिर्फ हम जो भी हमारे घर में है मसाले बस हम उसी से बना रहे हैं।
तो फ्रेंड्स, अभी मैं ये देख लीजिए, ये पक रहा है, इसको भी टाइम लगेगा, दस मिनट, कम से कम दस मिनट इसे लगेंगे। तो मैं जब तक काट लेती हूँ गोभी, क्योंकि मेरे को गोभी की भी सब्ज़ी बनानी है और किचन भी फैला हुआ है, लेकिन ठीक है वो तो मैं साथ साथ में करती रहूँगी। लेकिन मैं सब में पहले गोभी काट लेती हूँ क्योंकि फिर दाल उबल जाएगी ना। इधर मैंने दाल भी उबलने के लिए रख दी है क्योंकि दाल भी मुझे बनानी है, सब साथ साथ में कर रही हूँ काम में। तो फ्रेंड्स, दाल उबल जाएगी तो फिर मैं गोभी दूसरी साइड रख लूँगी।
तो मैं काट लेती हूँ फटाक से गोभी। तो फ्रेंड्स मैंने यहाँ पर गोभी काट लिया है, ये देख लीजिए काट के रख लिया है। और ये भी पक गए तो मैंने गैस बंद कर दिया है। अब ये ठंडा होगा तो मैं इसे मिक्सर ग्राइंडर में ग्रेवी बनाकर रख लूँगी। और बस अब मैं थोड़ा सा पनीर को फ्राई कर लेती हूँ हल्का फुल्का सा, और गोभी अभी गोभी की सब्ज़ी बना लेती हूँ। तो मैं मिलती हूँ आपसे थोड़ी देर बाद।
तो फ्रेंड्स हमने जो भी अभी प्याज वगैरह इसी तेल में पकाए थे और जो तेल बचा था ना उसी में मैं पनीर को थोड़ा हल्का फुल्का फ्राई कर रही हूँ। इसका टेस्ट थोड़ा अलग सा आता है तो यहाँ पर फ्राई करके अलग रख देती हूँ मैं। और यहाँ पर अभी मैंने गोभी वगैरह काट लिए हैं और यहाँ पर थोड़े फ्राई कर रही हूँ गोभी को। तो काफ़ी अच्छा टेस्ट आ जाता है और टेस्ट थोड़ा अलग लगता है, थोड़ा फ्राई हो जाता है। तो यहाँ पर मैंने फ्रेंड्स टमाटर काट लिए और मसाला डाल रही हूँ, क्योंकि एक हाथ से मैंने यहाँ पर मोबाइल पकड़ा था तो मेरा हाथ में जब काम कर रही थी ना तो काफ़ी हाथ इधर उधर हो रहा था। तो यहाँ पर मैंने सूखे मसाले डाल दिए हैं। जो भी हम यूज़ करते हैं घर में, हल्दी, नमक, बाकी कुछ भी एक्स्ट्रा मसाला नहीं डाला था मैंने। तो टेस्ट के अनुसार मैंने ले लिए थे मसाले और अभी गोभी थोड़े फ्राई हो गए हैं तो अभी मैंने टमाटर और मसाले सब डाल दिए हैं। तो मैं इसे अच्छे से मिलाकर इसको ढक के रख दूँगी और अब कुछ भी नहीं डालना है, जब सब्ज़ी बन जाएगी तो थोड़ा सा हम हरा धनिया डाल देंगे। तो काफ़ी दिक्कत ये हो जाती है मुझे, क्योंकि क्या होता है, एक तो खाना भी बनाना है मुझे और फिर वीडियो भी कवर करना है, तो काफ़ी मुझे अकेली को दिक्कत हो जाती है, सब कुछ एक साथ नहीं हो पाता है, थोड़ा दिक्कत तो होता ही है। तो चलिए फ्रेंड्स अब हम बटर पनीर की तैयारी कर लेते हैं। तो यहाँ पर मैंने छोटी चम्मच से एक चम्मच लाल मिर्च ली है, दो चम्मच धनिया पाउडर और आधी चम्मच हम हल्दी ले रहे हैं, ज़्यादा हल्दी नहीं डालनी हमें। और यहाँ पर गर्म मसाला भी मैंने आधी से भी आधा डाला है और स्वाद के अनुसार नमक। और यहाँ पर मैंने एक बड़ी चम्मच कस्तूरी मेथी ले ली है। तो बस यहाँ पर मैं बटर की पूरी टिक्कियाँ डाल रही हूँ, क्योंकि पनीर भी ज़्यादा है, आधा किलो के करीब है पनीर, तो इसलिए मैं डाल रही हूँ पूरी टिक्कियाँ। तो बस यहाँ पर मसाले डाल रही हूँ और हमें बटर को पूरा नहीं पिघलाना है, क्योंकि फिर जलने लगता है बटर और फिर उसका टेस्ट अच्छा नहीं आता है। तो थोड़ा सा पिघल गया था तो मैंने मसाले डाल दिए। मसाले को भी ज़्यादा नहीं पकाना, नहीं तो फिर टेस्ट अच्छा नहीं आएगा। बस अब हम ग्रेवी को डाल देंगे इसके अंदर, उसे अच्छे से मिला लूँगी मैं। तो इसे मैंने अच्छे से मिला लिया है और अभी मैं इसमें थोड़ा सा पानी डालूँगी, जो जार है उसे धोकर डाल दूँगी पानी फ्रेंड्स। तो अभी मैंने इसमें पानी डाल दिया है और मेरा वीडियो ले नहीं पाई थी। और यहाँ पर मैं एक चम्मच शक्कर डाल रही हूँ हल्का सा मीठापन के लिए। और यहाँ पर देखिए गोभी मेरा पक गया है और अभी मैंने इसमें हरा धनिया डाल दिया है। तो यहाँ पर तैयार है गोभी। और इधर मेरा बटर पनीर भी मतलब ग्रेवी तैयार हो गई है। बस अब मैं इसमें पनीर डाल देती हूँ। तो पानी में थोड़ा सा रखा था ताकि मेरा जो पनीर है वो थोड़ा सॉफ्ट बना रहे। अगर हम ऐसे ही रख देते ना तो थोड़ा हार्ड हो जाता है।
तो बटर पनीर भी बनके तैयार है, बस अब बंद कर दूंगी दो मिनट के बाद में इसे। तो ये देख लीजिए, ये हमारा बटर पनीर तैयार है। और यहाँ पर मिर्ची भी अभी फ्राई करने के लिए काट ली है मैंने। और खाना मेरा बन गया था तो मैंने सोचा जितने भी बर्तन है सब साफ़ करके रख लेती हूँ, नहीं तो फिर बाद में ज़्यादा हो जाएंगे। तो फ्रेंड्स, खाना मेरा ये देखिए तैयार है। और बस ये देख लीजिए, यहाँ पर बटर पनीर है, यहाँ पर ये मैंने दाल फ्राई की है, एकदम ज़्यादा मसाला वगैरह बिल्कुल भी नहीं यूज़ किया है मैंने। और यहाँ पर ये गोभी भी तैयार है हमारा।
आटा मैंने लगा दिया है, अभी सब रोटी बनानी। तो फ्रेंड्स अभी मैंने खाना बना लिया है, बर्तन वगैरह सब मैंने मांज लिए, साफ़ करके जमा दिए हैं। बस अब मुझे रोटियां बनानी है। और मेरी पीहू देखिए इंतज़ार कर रही है। तो बस मैं अभी है ना आएंगे जब मैं रोटियां बनाऊंगी गर्मा गर्म, तो मैं मिलती हूँ आपसे बाद में फ्रेंड्स। आ, हो सकता है मुझे आपसे मिलने का टाइम नहीं मिलेगा, तो मैं आपसे बाद में मिलती हूँ। तो फ्रेंड्स चाचा चाची आए थे तो वो अभी चले गए हैं, मतलब साढ़े पाँच बजे वो गए और फिर मैं भी काफ़ी थक गई थी। और अभी मैं पीयू के पापा के लिए रोटी बना रही हूँ क्योंकि अभी बज रहे हैं सात और मुझे बिल्कुल भी टाइम नहीं मिला। और उन्हें मैंने खाना जो भी बनाया था उन्हें काफ़ी अच्छा लगा, पसंद आया, तो मुझे भी बहुत खुशी हुई कि उनको मैंने जो खाना बनाया उनको अच्छा लगा। तो बस अभी वो चले गए हैं और अब उधर के उधर वो फिर चले जाएंगे बॉम्बे। और मैं अभी पीयू के पापा को खाना दे देती हूँ। और अपना vlog भी अब सोच रही हूँ यहीं पर एंड करती हूँ फ्रेंड्स। तो आपको मेरा आज का vlog कैसा लगा मुझे ज़रूर से बताइएगा। और अगर आप मेरे चैनल पे फ्रेंड्स नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर से कीजिएगा। तो हम अगले vlog में मिलते हैं, जब तक के लिए टाटा बाय बाय।